अगले 24 घंटे में मौसम में आ सकता है बड़ा बदलाव। उत्तरी भारत के कई राज्यों में भारी बारिश और ओलावृष्टि की है चेतावनी। राजस्थान, पंजाब, हरियाणा सहित उत्तर भारत के कई राज्यों में अगले 24 से 48 घंटों के मौसम पूर्वानुमान जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार किसान भाइयों, आप देख रहे हैं द Krishi Chaupal. आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। बहुत से किसान भाई कमेंट करके अपने जिले के मौसम की ताज़ा जानकारी पूछ रहे हैं। मुकेश जी बादू ने फतेहाबाद, हीरा खान जी ने नागौर, अमनदीप जी ने बीकानेर और रामकेश जी सैनी ने अलवर जिले के मौसम की जानकारी पूछी है। आप भी अपने जिले के मौसम की ताज़ा जानकारी के लिए अपने जिले का नाम हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप हमारे इंस्टाग्राम पेज और फेसबुक पेज पर भी मौसम का ताज़ा अपडेट जान सकते हैं। हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज से अभी जुड़ें। यदि आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो लाल रंग का बटन दबाकर चैनल को subscribe कर लें और पास के घंटी के निशान को भी दबा लें। अगले 24 घंटों के दौरान उत्तरी भारत के ज़्यादातर राज्यों में मौसम एक बार फिर से सक्रिय होने की संभावना है, जिसके चलते राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। वहीं दिल्ली में भी हल्की बारिश होने की संभावना बताई जा रही है। राजस्थान के जयपुर, टोंक, अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली में बारिश सामान्य से ज़्यादा होने की संभावना है तथा तेज हवा भी चलने की उम्मीद है। इसके अलावा राजस्थान के गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, नागौर, जोधपुर जिलों में भी हल्की बारिश तथा धुंध का प्रकोप ज़्यादा देखने को मिल सकता है। इसके अलावा राजस्थान के बाकी जिलों में हल्के बादल देखे जा सकते हैं और कहीं-कहीं हल्की बूंदाबांदी को छोड़कर मौसम साफ रहने की उम्मीद है। पंजाब में भी अगले 24 घंटों के दौरान मौसम सक्रिय रहने की संभावना है, जिसके चलते पंजाब के पठानकोट, गुरदासपुर, अमृतसर, तरनतारन और फिरोजपुर जिलों में बारिश सामान्य से ज़्यादा होने की संभावना है तथा पंजाब के पश्चिमी जिलों में धुंध का प्रकोप ज़्यादा रहने की संभावना है। वहीं हरियाणा में भी अगले 24 से 48 घंटों के दौरान मौसमी गतिविधियां तेज रहने के चलते करनाल, पानीपत, जींद, रोहतक और सोनीपत में अच्छी बारिश देखने को मिल सकती है। उत्तर प्रदेश के बिजनौर, रामपुर और लखीमपुर जिलों में अच्छी बारिश होने की संभावना है। मध्य प्रदेश और दिल्ली में अगले 24 घंटों में मौसम खराब रहने की संभावना देखी जा रही है। मौसम के ताज़ा अपडेट को देखा जाए तो अगले 24 से 48 घंटों के दौरान उत्तरी भारत के राज्यों पर चक्रवाती तूफान का प्रभाव रहने की संभावना है और आने वाले 4 से 5 दिन तक मौसम सक्रिय रहने की उम्मीद है। आज की जानकारी में बस इतना ही। आने वाले दिनों में भी हम आपको मौसम से जुड़ा ताज़ा अपडेट समय समय पर देते रहने की कोशिश करते रहेंगे, इसलिए देखते रहें द Krishi Chaupal. जय हिंद, जय किसान।